नमस्कार, मैं हूं Sanjay Sharma, आप देख रहे हैं 4PM news network. 2024 का चुनाव जैसे जैसे पास आता जा रहा है, मुझे लग रहा है साहेब के दिन कुछ गड़बड़ा रहे हैं और मुझे हंसी आ रही है। मैं फिर उन ज्योतिषाचार्य जी की बात याद करूंगा, उन्होंने कहा कि 6 तारीख के बाद, 6 सितंबर के बाद साहब के दिन खराब होंगे, पार्टी में बगावत हो सकती है। ये पिछले संडे को हमने रिकॉर्ड किया था, उन्होंने अपने ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से बताया था। लेकिन मैं इतना भी वो नहीं कह रहा कि उन्होंने बताया था वैसे होने जा रहा है, लेकिन जो घटनाक्रम बीत रहा है, जो घटनाक्रम सामने आ रहा है, वो कुछ ना कुछ इशारे कर रहा है कि साहेब के दिन वास्तव में परेशानी भरे आने वाले हैं। सामान्य सी चर्चा करिए, पत्रकारों से करिए, नौकरशाहों से करिए, पॉलिटिकल आदमी अलग अलग पार्टी के लोगों से करिए, तो एक बात कॉमन निकल के आती है, बंगाल, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, ये वो राज्य गिनाए जाते हैं कि यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान होगा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में चूंकि सारी सीटें उनकी हैं, जितनी कांग्रेस गेन करेगी वो नुकसान भारतीय जनता पार्टी का होगा। लेकिन अभी तक ये एक लाइन कही जाती थी, गुजरात और uttar pradesh बीजेपी का बड़ा मजबूत किला है, यहां बीजेपी को और प्लस ही होगा, माइनस नहीं होगा, ऐसे कहते थे। गुजरात में तो सभी उनकी सीटें थी। लेकिन इस बीच में पॉलिटिकल गलियारों में भारतीय जनता पार्टी के बलिया से बदायूं, बदायूं से नोएडा तक एक बात कॉमन चर्चा का विषय बन गई है, वो है Yogi adityanath नाराज है। और जिस तरह पिछले दिनों गडकरी जी की योगी की मुलाकात हुई, जिस तरह बाकी चीजें सामने आई, उससे ये बात साफ हुई कि कुछ दिल्ली दरबार के ऐसे फैसले हैं जो Yogi adityanath को रास नहीं आ रहे और नहीं आने भी चाहिए। योगी सरकार पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों में ये लाइन खिंची हुई नजर आती थी, लेकिन योगी सरकार पार्ट 1 और पार्ट 2 में एक अंतर आया है, Yogi adityanath हिंदुत्व का बड़ा ब्रांड बन गए हैं। पहले होता था कि दिल्ली हटाना दे, दिल्ली चेंज ना कर दे, लेकिन अब चुनाव जब पास आ गए हैं और दिल्ली की हालत पतली होती जा रही है, उस समय Yogi adityanath भी अपने तेवर दिखा रहे हैं। दरअसल उन्हें कुछ राइट नहीं दिया गया। uttar pradesh के डीजीपी चुनना हो, uttar pradesh का चीफ सेक्रेटरी चुनना हो, Yogi adityanath को अपने मन मर्जी से काम करने की छूट नहीं मिली, ये बात सब जानते हैं।
यही नहीं, पॉलिटिकल फैसलों में भी दिल्ली इस बार डरा हुआ है। दिल्ली डरा हुआ इसलिए है क्योंकि राजनीतिक गलियारों में और भारतीय जनता पार्टी के अपने अंदरूनी गलियारों में एक बात बहुत चर्चा का विषय है कि अगर 2024 में साहेब इतने ही प्रचंड बहुमत से आ गए, मतलब साहेब की 300 से ज्यादा सीटें आ गई, भारतीय जनता पार्टी की 300 से ज्यादा सीटें आ गई, तो सभी लोग कहते हैं कि योगी जी कुछ ही महीनों के मेहमान रहेंगे, योगी जी को दिल्ली दरबार यानी मोदी साहब और शाह साहब हटा देंगे, ऐसी चर्चाएं। और लोग साथ ही दूसरी बात कहते हैं, अगर सीटें 200 के आसपास रही या एनडीए की सरकार बनी या सरकार ना बनी, इंडिया की सरकार बन गई, तो 2029 में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री का सबसे बड़ा चेहरा Yogi adityanath होंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के और साहेब के संबंध अच्छे नहीं है, ये बच्चा बच्चा जानता है। और पिछले दिनों में दिल्ली दरबार ने जो फैसले लिए उसने Yogi adityanath को और नाराज कर दिया और उसकी नाराजगी घोसी उपचुनाव में रिजल्ट में सामने आई। मैं इसको आपको डिटेल से बताऊंगा। दरअसल Yogi adityanath ने पार्ट 1 और पार्ट 2 में एक मैसेज देने का काम किया, वो किया कि अल्पसंख्यकों के जो एक आइकॉन बने हुए थे, सभी अल्पसंख्यकों को नहीं कहूंगा, लेकिन बाकी पार्टियों ने अल्पसंख्यकों के नाम पे 3 लोगों को चर्चा में ला दिया था और Yogi adityanath की हिट लिस्ट में तीनों थे। पहला नाम मुख्तार अंसारी था, दूसरा नाम अतीक अहमद था और तीसरा नाम आजम खान था। Yogi adityanath जानते थे कि अगर इन तीनों को किनारे कर देंगे, इन तीनों को ठिकाने लगा देंगे, तो उनकी एक बहुत बड़ा बेस बनेगा, चर्चा का विषय बनेगा। मुख्तार अंसारी ठिकाने लगा दिए गए, जेल में हैं, उनका बेटा जेल में है, अतीक अहमद अल्लाह मियां को प्यारे हो गए और आजम खां किनारे हो गए, पॉलिटिकली खत्म हो गए। सारी ब्रांडिंग Yogi adityanath की थी कि देखो हमने मुख्तार अंसारी को तबाह कर दिया, बुलडोजर चला दिया, नेस्त नाबूद कर दिया। लेकिन जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि चर्चाएं हैं कि दिल्ली और लखनऊ के बीच सब सही नहीं चल रहा, तो दिल्ली दरबार पूरी तरह से Yogi adityanath पर भरोसा नहीं कर पा रहा। इसलिए दिल्ली दरबार ने तय किया कि पिछड़ों के नाम पर जो Akhilesh Yadav, जो इंडिया गठबंधन पिछड़े दलित और मुसलमान के नाम पर खेल करने जा रहा है, उसमें सेंध लगाओ, पिछड़ी जाति के नेता जोड़ो। इसी क्रम में संजय निषाद पैरी आ गए और ओपी राजभर को सीधे अमित शाह जी ने बुलाया, चाय पिलाई, नाश्ता कराया और पार्टी में शामिल करा लिया।
Yogi adityanath ओपी राजभर को नहीं चाहते थे, क्योंकि ओपी राजभर जी ने पेट भर भर के गालियां दी चुनाव के समय में Yogi adityanath. और जो Yogi adityanath को करीब से जानते हैं वो ये भी जानते हैं कि Yogi adityanath थोड़े अक्खड़ स्वभाव के हैं, गुस्सैल हैं और अपने ऊपर किए कहे गए अपशब्दों को भूलते नहीं। ओपी राजभर ने बातों बातों में हद भी लांघ दी थी। मेरे अच्छे दोस्त हैं ओपी राजभर, जब चुनाव चल रहा था तो मैंने उनसे कहा कि मुझे आपका इंटरव्यू करना है, तब मैं बनारस में था, तो उन्होंने मुझे और एनडीटीवी की भी टीम आई हुई थी, तो एनडीटीवी के बहुत शानदार पत्रकार है सौरभ शुक्ला, हम दोनों को उन्होंने एक ही गांव में टाइम दिया। हम दोनों लगभग संग संग पहुंचे थे। हम दोनों ने अलग अलग ओपी राजभर को इंटरव्यू किया था। ओपी राजभर ने जब उस दौर में जो कहा Yogi adityanath के लिए, वो भी एक सीमा से परे था। मैंने उनको इंटरव्यू में टोका भी, आप कैसी बातें कर रहे हैं, किन शब्दों को कह रहे हैं। मैं छोटा सा पार्ट दिखा रहा हूं ओपी राजभर का, उस समय जो उन्होंने Yogi adityanath को कहा था वो सुनिए तो आपको समझ आएगा कि ओपी राजभर के नाम पर Yogi adityanath भड़के क्यों हैं। सुनिए थोड़ा सा इंटरव्यू।
और योगी जी को वहां पहुंचाऊंगा जहां भीख मांगने की ट्रेनिंग दी जाती है।
ऊपर हेलीकॉप्टर से बुलडोजर दिखा रहे हैं, अगला नंबर आपका है।
हमारे पास पोपलैंड है, <laughs> हम उसी पर उनका बुलडोजर लाद लेंगे। <laughs> उन्होंने ये भाषा बोली, अरे नौजवानों तेरी गर्मी निकाल देंगे। तो ओम प्रकाश राजभर ने नौजवानों से कहा कि आए नौजवानों, सब लोग मिल करके Akhilesh Yadav जी को सीएम बनाओ, हम भर्ती निकाल देंगे। इतना उत्थान किया कि पिछड़ों को स्टूल पर बैठा दिया। और 69,000 शिक्षक भर्ती, 68,500 शिक्षक भर्ती में पिछड़ों का हिस्सा लूटा गया, दलितों का हिस्सा लूटा गया, जबान नहीं खुली, जबान खोलते तो काट लेते भजपैया सब।
तो सुना आपने, इस इंटरव्यू को सुनकर कोई भी नेता भड़क जाएगा और वो तो Yogi adityanath हैं। और दूसरा सबसे बड़ी वजह Yogi adityanath की नाराजगी की कि मुख्तार अंसारी का बेटा ओपी राजभर की पार्टी से विधायक है। टेक्निकली आप ये कह सकते हैं, और इस बात को कहने में कोई कोताही भी नहीं कर सकते, कोई भी कह सकता है कि अगर एनडीए की कोई रैली होगी, मुख्तार अंसारी का विधायक बेटा जेल से बाहर आ गया, तो उस मंच पर उसे Yogi adityanath के बराबर में बैठने का अधिकार होगा। मतलब एनडीए की जो गठबंधन है उसमें Yogi adityanath भी एक पार्ट हैं और मुख्तार अंसारी का बेटा भी एक पार्ट है। तो Yogi adityanath की 5-6 साल की जो ब्रांडिंग है, जो वो उन्हें माफियाओं के सामने एक मजबूत नेता के रूप में खड़ा करती है, वो सारी ब्रांडिंग दिल्ली ने ओपी राजभर को शामिल करा के खत्म करा दी। ऐसे दूसरे नेता थे दारा सिंह चौहान। Yogi adityanath को खराब लगता था, 4.5 साल उनके संग माल काटा और बाद में सपा में चले गए, क्योंकि लहर थी समाजवादी पार्टी की सरकार बनती हुई नजर आ रही।
अब वो दारा सिंह चौहान को भी अमित शाह जी ने, जेपी नड्डा ने दिल्ली बुला के ज्वाइन करा लिया। बताया जाता है कि Yogi adityanath को पूछा भी नहीं, और यही नहीं, घोसी में टिकट भी दे दिया गया। Yogi adityanath के सामने बड़ी विकट परिस्थिति थी। अगर ये सीट हारती है तो उनकी साख पर सवाल खड़ा होगा। खतौली विधानसभा का उपचुनाव पहले ही हारी है बीजेपी, और अगर घोसी भी हारती है तो ये माना जाएगा कि दलित, पिछड़ा, मुसलमान एकजुट हो गया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए इससे भी ज्यादा चिंता की बात थी, दलित, पिछड़ा, मुसलमान के गठजोड़ से ज्यादा चिंता की बात थी कि दलित और ठाकुर मतदाता समाजवादी पार्टी के पक्ष में चले गए। mayawati ने हर बार की तरह दांव खेला था। mayawati का लक्ष्य रहता है बीजेपी भले जीत जाए, समाजवादी पार्टी जीतना नहीं चाहिए। उनको लगता है कि जिस तरह विधानसभा में उन्होंने अपने प्रत्याशी नहीं खड़े किए तो दलित वोट बीजेपी में चला गया। उनको उम्मीद थी कि इसी तरह से घोसी में वो अपना प्रत्याशी खड़ा नहीं करेंगी, दलित बीजेपी में चला जाएगा, बीजेपी जीत जाएगी, कह सकेंगी कि Akhilesh Yadav के पास ताकत नहीं बची। लेकिन घोसी में दलित वोटों का बहुत बड़ा रुझान, दलित वोटों का अधिकांश मत समाजवादी पार्टी में चला गया। ये खतरे की घंटी है भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्योंकि अगर समाजवादी पार्टी कांग्रेस जिस तरह घोसी में लड़े, अगर प्रदेश भर में लड़े और दलित, मुस्लिम, पिछड़ा ये एक जगह वोट चला गया तो भारतीय जनता पार्टी दर्जन भर सीटों पे सिमट सकती है। कहां वो 70, 75 और कहां 12, और ये हुआ तो मोदी जी के आगे से कुर्सी किलोमीटर दूर खिसक जाएगी। सबसे खतरे की बात रही कि घोसी में समाजवादी पार्टी ने क्षत्रिय को टिकट दे दिया, सुधाकर सिंह को टिकट दे दिया। Yogi adityanath ठाकुर नेता के रूप में स्थापित हैं। बीजेपी मानती थी कि Yogi adityanath के होते ठाकुर कोई जा नहीं सकता, लेकिन घोसी में ठाकुरों की नाराजगी इतनी ज्यादा थी कि ठाकुरों ने बीजेपी का साथ छोड़ दिया और समाजवादी पार्टी में चले गए। फिर मैंने मालूम किया तो पता चला कि प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में ठाकुर बहुत नाराज हैं। पश्चिमी uttar pradesh में 8 टिकट दिए जाते थे सांसद के, 2 दिए गए, उसमें भी एक हार गया, एक ठाकुर बचे। योगी सरकार की कैबिनेट में कोई ठाकुर नहीं है, जबकि पूरी सरकार पर ठाकुरवादी होने का आरोप लगता है। तो ये बड़ी खतरनाक बात है कि ऊंची जातियों के वोट, वो भी स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे नेता के इस बयान के बाद जो उन्होंने रामचरितमानस को लेकर दिया गया था, और बीजेपी ने कहा था कि अब कोई हिंदू उनको वोट नहीं करेगा, इसके बावजूद ठाकुरों का वोट चला जाना, दलितों का वोट चले जाना, और पीस पार्टी ने एक मुस्लिम खड़ा किया, मुस्लिम बंटवारे के, उसकी हालत खराब हो जाना, जमाना जब्त हो जाना, मतलब मुस्लिमों का कभी एक मुश्त वोट।
स्थिति खतरनाक है, ऊंची जातियों में भी नाराजगी है। पश्चिमी uttar pradesh के मुजफ्फरनगर जिले से एक बहुत अच्छा अखबार निकलता है रॉयल बुलेटिन, उसके संपादक हैं अनिल रॉयल। उन्होंने मुझसे डिबेट में बातचीत में पूरा खाका खींचा पश्चिमी uttar pradesh का, ऊंची जातियों का, भारतीय जनता पार्टी का क्या सीन है। मेरे डिबेट में जो बोला मैं आपको सुनवाता हूं, आपको समझ में आ जाएगा कि uttar pradesh में राजनीति का क्या परिदृश्य है। सुनिए अनिल रॉयल जी को।
संजय जी, सबसे पहले तो आपको बधाई। मन की बात तो इसलिए नहीं सुन रहे कि सब 4 PM सुन रहे हैं। आपको बधाई कि आप 10,000 सब्सक्राइबर रोज आपके साथ ऐड हो रहे हैं। ये किसी भी YouTube channel के लिए एक अकल्पनीय सफलता है। 9 करोड़ महीने में आपको सुनने वाले लोग हैं, इसके लिए बधाई। और अभी हम लोग सब बैठे पहले बात कर रहे थे, इसमें हमारा और सुस्मिता का और निधि का, इन सब का भी ध्यान रखना, ऐसा ना हो कि आपकी आवाज को आवाज बनाने में जो पैनल में बैठे हैं सब लोगों का सहयोग रहा है। आपको बधाई।
बिल्कुल
एक मैंने पहले भी आपके चैनल पे कहा था, Sanjay Sharma बनना बहुत आसान नहीं है। आज देश की जनता आपके प्रति अगर ये विश्वास बना रही है, मैंने जब अभी शुरू किया है, मैंने भी YouTube पे कोई आपकी तरह वीडियो बनानी शुरू की तो डिप्टी DIG मेरे घर आ गया, मंत्री के फोन मेरे पे आने लगे, क्या कर रहे हो। तो मैं समझ सकता हूं आप कितना कष्ट झेल रहे होंगे। बहरहाल आपको बधाई। आज के मुद्दे पर आते हैं। आपने जो मुद्दा उठाया बहुत सामयिक मुद्दा उठाया है। अखिलेश जी पीडीए की बात करते हैं, पर घोसी के चुनाव ने और घोसी के साथ साथ आज याद रखना, लखनऊ, बरेली, जालौन जैसे उपचुनाव में जहां जिला पंचायत के, वहां भी समाजवादी पार्टी जीती है। और आश्चर्यजनक रूप से आपने ठाकुर की चर्चा की है, मैं ठाकुर का भी बताना चाहता हूं। आपने सही मामला उठाया है। पश्चिमी uttar pradesh में पहले 8 ठाकुर सांसद हुआ करते थे। मथुरा, नोएडा, गाजियाबाद, बुलंदशहर, अलीगढ़, मुरादाबाद, अमरोहा, मेरठ में ठाकुर सांसद जीते हैं। मेरठ में अमरपाल सिंह 3-3 बार जीते हैं। अब भारतीय जनता पार्टी 2 ठाकुरों को देती है, एक को गाजियाबाद से, एक को मुरादाबाद से, एक हार गए, एक जीत गए। ये पीड़ा जो आज सुधाकर सिंह के रूप में ठाकुर समाज की आई है, वो पश्चिमी uttar pradesh में भी है। मैं उस जिले से हूं संजय भाई, जिसने भाजपा को भाजपा बनाने में सबसे बड़ा योगदान किया था। 2013 में मेरे घर में दंगे हुए थे, मेरे जिले में दंगे हुए थे, जिसकी वजह से भाजपा विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बनी थी। मैं उसी का एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। उस समय 2 बड़े ठाकुर नेता थे पश्चिमी uttar pradesh में, संगीत सोम, सुरेश राणा। ये NSA में जेल गए थे, विधायक थे। एक उरई की जेल भेजा गया था, एक बांदा की जेल भेजा गया था। और जब उरई की जेल में संगीत को भेजा गया था, जेल खाली करा दी गई थी, वो 3-4 महीने अकेला जेल में रहे थे। ऐसे ही सुरेश, इस बार दोनों हार गए 22 के चुनाव में, तो वो दोनों अपने घर हैं। और केशव मौर्य जी हार गए तो उन्हें MLC बनाया, डिप्टी CM बनाया।
और वो इस उम्मीद में है कि कल को योगी जी हट जाएं तो दिल्ली वाले उन्हें योगी जी की कुर्सी पे बैठा दें। ये तो योगी जी ऐसे मजबूत बाबा हैं कि उन्हें हटा नहीं पा रहे हैं, नहीं तो केशव मौर्य तो सुबह ही अचकन सिलवाए शपथ लेने को तैयार है। जो भारतीय जनता पार्टी को पुराने जमाने में बनिए बामनों की, ठाकुरों की पार्टी मानी जाती थी, पहले कांग्रेस को चलाते थे, फिर कांग्रेस के बाद ये अपर कास्ट भाजपा के साथ है और भाजपा का उत्थान शुरू हुआ। पिछड़ा, दलित, अन्य बिरादरियां जुड़ती चली गई। जब 2014 में भाजपा की उत्पत्ति हुई थी, जब भाजपा की ग्रोथ हुई थी, तो भाजपा हिंदुत्व की प्रतीक थी। लेकिन 2014 से लेकर 2023 के बीच में भाजपा पिछड़े अति पिछड़े में डिवीजन करने लगी है, जो भाजपा के लिए हिंदू में हिंदुओं का बंटवारा भाजपा कर रही है। मेरे जिले में 6 विधानसभा सीटें हैं। शहर पे तो चूंकि वैश्य का प्रभुत्व है, कपिल देव वैश्य विधायक, एक सीट कश्यप समाज को चरथावल, एक जाट को बुढ़ाना, खतौली सैनी को, मीरापुर गुजर को, और छठवीं सीट एससी के लिए रिजर्व है, वहां मजबूरी है। ऐसे ही शामली की स्थितियां हैं। भारतीय जनता पार्टी में हिंदुत्व में हिंदुओं में भी बंटवारा और पिछड़े में भी अति पिछड़े का बंटवारा, जो गरीबी के रूप में 81 करोड़ लोगों को राशन बांटना, ये सब मुद्दे उठा रहे हैं। इस देश में मूर्ख समझने लगे हैं भारतीय जनता पार्टी। सोचते हैं कि हम 5 किलो राशन के नाम पर मूर्ख बनाए जाएंगे, पर Sanjay Sharma जैसे लोग जिंदा हैं जो ये बताते हैं कि हमें 200 रुपए सिलेंडर पे 500 के 1200 करने के बाद 200 की छूट दे तो देश भर के भाजपा के मुख्यमंत्री और नेता ट्वीट करें, वाह वाह गरीबों के लिए क्या कर दिया, मध्यम वर्ग के लिए क्या कर दिया। और Sanjay Sharma बताते हैं कि 6,900 करोड़ रुपए जी न्यूज के मालिक पर थे, 5400 करोड़ रुपए एक झटके में माफ कर दिए, 1500 करोड़ रुपए कर दिया, और 1500 करोड़ भी किस्त में। इस देश में सारे गरीबों को एक बार ऐसा ही दे दो। पुष्पेंद्र जी और हम जो हमें समझाया जाता है कि हम आपको किसान सम्मान निधि दे रहे 6000, हमारे लिए 6000 रुपए साल पे आप प्रोपेगेंडा करते हैं, उसके लिए बाकायदा लाइव इवेंट करते हैं। और उसको उसका सुभाष जी का जो जी न्यूज के मालिक है, उनकी क्रेडिबिलिटी ये है कि सुधीर चौधरी जैसे एंकर वहां आकर दिन भर हिंदू मुस्लिम करते थे। उनके जो और चैनल में लोग हैं वो हिंदू मुस्लिम के अलावा कुछ नहीं करते। उनको 5400 करोड़, और जो आदमी इस देश का अन्नदाता है, जो किसान है, जो देश में हर आदमी का पेट भर रहा है, जिसके बिना मोदी जी भी भूखे मर जाएंगे, उसको साल भर में 6000 रुपए और भीख की तरह जलील करके इस देश के आम आदमी को 200 रुपए।
75 लाख कनेक्शन बांटे जाएंगे। क्यों बांट रहे हैं 75 लाख कनेक्शन? संजय भाई नोट कर लेना, इसलिए बांट रहे हैं कि सिलेंडर की फैक्ट्री Sanjay Sharma की, पुष्पेंद्र की, अरविंद की, नावेद, इनके नवेद साहब की, पुष्पेंद्र जी की नहीं है, वो भी अडानी अंबानी की है। अब देश में गैस पाइपलाइन से आने लगी है, सिलेंडर बिकने बंद हो गए हैं, इसलिए उज्ज्वला के नाम से 75 लाख सिलेंडर और बांट दिए जाएंगे सरकारी फंड से। इस देश में अमीर को अमीर किया जाता है, गरीब की कोई सुनवाई नहीं है, आर्थिक स्थिति से जर्जर हो गए हैं। ये आज देश की स्थिति है। रही बात आपके मुख्य सवाल की कि योगी और मोदी में कौन दोषी है, योगी जी का आपने सही उदाहरण दिया कि कहा था आपके इंटरव्यू में भी और जगह भी कहा था कि मठ में भेजेंगे बाबा को, और दिल्ली वालों ने कहा ये राजभर लाएगा, ये निषाद लाएगा, ये चौहान लाएगा। जनता ने बता दिया कि हिंदुओं के नाम पे आए थे, उसमें भी निषाद, राजभर, चौहान को हिंदू से अलग कर दिया क्या? अगर ये परिपाटी रहेगी, योगी है हिंदुत्व के प्रतीक, इसलिए गलती आरोप किसी पे लगा दे, पर गलती तो दिल्ली वालों की है, योगी दोषी नहीं है। योगी को जलील करने वाले व्यक्तियों को आप महिमा मंडित कर रहे हैं, लाल बत्ती देने का बात कर रहे हैं, योगी से पूछ भी नहीं रहे। तो योगी भी बाबा इतनी जल्दी भूलने वाले तो नहीं है कि जिसने बार बार बाबा को YouTube बार बार दिखाते हो तुम, YouTube बाबा भी देखते होंगे, उन्हें देखता होगा ये कह रहा था बाबा का ये हाल करूंगा, तो जोड़ तो उसे भी पड़ता होगा। 2022 के चुनाव में जब लग रहा था कि या बाबा की सरकार जाएगी संजय भाई, तो ये सब भागने वाले सबसे पहले थे, बाबा इन्हें माफ नहीं करेगा, इसलिए दोषी दिल्ली वाले हैं, शायद Yogi adityanath दोषी नहीं होने चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एक चीज और पूछना चाहूंगा अनिल जी, आपने इतना बढ़िया चित्रण कर दिया कि मैं सोच नहीं सकता था। मुझे याद है जब 2014 के बाद सरकार बनने की बात आई थी 2017 में, तो एक नाम बहुत तेजी से चला था मुख्यमंत्री के लिए, वो संगीत सोम का था। और ये माना गया था कि ये हिंदुत्व का बड़ा चेहरा है। मुजफ्फरनगर दंगे में ढेर सारे मुकदमे लगा दिए गए थे और सीआरपीएफ की सिक्योरिटी दी गई थी कि आतंकियों से खतरा है। पाकिस्तान में भी संगीत सोम की चर्चा होती थी, संगीत सोम सबके निशाने पे थे, लेकिन संगीत सोम गायब है, उनको कोई पूछता भी नहीं है। तो ये संगीत सोम का ये हाल क्यों किया गया?
संगीत सोम का हाल इसलिए किया गया है, संगीत सोम की स्थिति यह है कि 2009 में वो मुजफ्फरनगर से ही समाजवादी पार्टी के चुनाव पर टिकट लड़े थे। उस समय समाजवादी पार्टी को कोई अपर कास्ट सोकाल नहीं दिया था। संगीत सोम ने 1,09,000 वोट तब भी ली थी और हारने के बाद, विधानसभा हारने के बाद भी संगीत सोम पश्चिमी uttar pradesh में uttar pradesh में हिंदुत्व का बड़ा चेहरा है, लेकिन महाराज जी या भाजपा के बड़े नेताओं को नहीं लगता है, उनको तो लगता है कि मोदी जी हैं तो सब कुछ है, यूपी में योगी जी सब कुछ है, इसलिए उनको हतोत्साहित किया गया है। संगीत सोम हो, सुरेश राणा हो, इन्होंने कष्ट झेला था, इनको समायोजित किया जाना चाहिए था। जब केशव मौर्य को आप दे सकते हो, केशव मौर्य जी जो अपनी विधानसभा हार के आए हैं पल्लवी से, उनको आप दे रहे हो तो इनको समायोजित किया जाना चाहिए था। पर भैया उन्हें तो लग रहा था कि हम पे सोशल इंजीनियरिंग इतनी बढ़िया आती है कि जरूरत नहीं है, ठाकुर तो महाराज जी के नाम पे ही। आप नोट कर लेना संजय भाई, अगर यही स्थिति रही तो पश्चिमी uttar pradesh में ठाकुर, जिनको यह माना जाता है कि महाराज जी के आने के बाद या भाजपा के अंधभक्त है, ठाकुरों में एक बड़ा वोट बैंक खिलाफ जाएगा। वो मुजफ्फरनगर में तो व्यक्तिगत कारण से नाराजगी है, संजीव बालियान साहब से नाराजगी है, लेकिन एन लार्ज पश्चिमी uttar pradesh में ठाकुरों में भी विरोध के स्वर जागने लगे हैं, जो भाजपा के लिए चिंता का विषय होगा। और यह स्वर यदि नहीं रुका, भाजपा ने नहीं समायोजन किया, महंगाई पे नहीं रोका, बनिए भी दुखी होने लगे चूंकि उनकी परचून की दुकान भी बंद होने की स्थिति में आ गई है, ब्राह्मण भी दुखी होने लगे, उनके मंदिरों के लिए कोई सुविधा नहीं है, उन भूख के कगार पर है। आप ऑनलाइन डिलीवरी हो रही है, चूंकि बड़ी कंपनियां अडानी अंबानी बेचने लगे हैं सब्जी भी और दाल दलिया भी, तो गरीब दुकानदार, पड़ोस का दुकानदार भी भुखमरी के कगार पर है। और 2024 के बाद मात्र एक, शायद आपने जिक्र भी किया था, मोदी जी की एक मंत्री है, केंद्रीय मंत्री, उनके पति ने तो कह दिया जी 2024 में मोदी जी आगे तो देश के लिए विनाशकारी होंगे। जब इन्हीं की मंत्री कहने लगे, गडकरी जी ने कल कह ही दिया, आपने अभी डाला है, तो हालात ठीक नहीं है। भाजपा को चिंतन मनन जरूर करना होगा।
तो ये थे अनिल रॉयल जी, आप सुन रहे थे। और प्रदेश में मैं फिर कह रहा हूं कि एक बहुत बड़ी चर्चा चल रही है कि घोसी में हार किसकी हुई, मोदी की या योगी की। और ये बातें अगर चर्चा का विषय बनती हैं, अगर पॉलिटिकल गलियारों में ये तेज और चीजें चलती हैं और बड़ी होती हैं, तो जाहिर है प्रधानमंत्री जी के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए uttar pradesh एक बहुत बड़ी बाधा खड़ी कर सकता है, जिससे पारे जाना संभव नहीं दिख रहा। तो क्या वास्तव में साहेब के दिन खराब हो गए हैं? क्या वास्तव में साहेब के दिन बुरे हो गए हैं? हम देखते रहेंगे, आपको दिखाते रहेंगे। आप देखते रहिए 4PM news network. अपनी राय से जरूर कमेंट में बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। हमारे राज्यों के चैनल हैं 4PM UP, Bihar, Gujarat, Maharashtra, Karnataka, उन्हें भी सब्सक्राइब करिएगा। शुक्रिया, thank you.